आनंद दुबे जी, जो मैं आपसे सवाल कर रही थी सर, उस सवाल का सीधा सीधा मतलब ये था कि आप लोग निंदा कर रहे हैं, आप लोग निंदा करेंगे जब टीवी चैनल्स पर आपसे सवाल पूछे जाएंगे, लेकिन अगर आप ही के साथ जुड़े हुए, आपके गठबंधन में रहता हुआ एक दल अगर sanatan dharma की का अपमान करेगा, आपत्तिजनक टिप्पणी करेगा, तो क्या आपके नेता इसका विरोध खुलकर नहीं जताएंगे? क्या वो mk स्टालिन से बात करना जरूरी नहीं समझेंगे?
बिल्कुल प्राची जी, बिल्कुल आपत्ति जताएंगे, विरोध कर रहे हैं, उनसे बात भी करेंगे, लेकिन सबसे पहले जरा विनोद बंसल जी की बात का जवाब दे दूं। बहुत बार आरोप लगा रहे हैं कि शिवसेना हनुमान चालीसा का विरोध करती है। विनोद बंसल जी, दिन में कितनी बार हनुमान चालीसा पढ़ते हो? पूरी हनुमान चालीसा आती भी है आपको? केवल आरोप लगाते हो? अरे हम सनातनी लोग हनुमान चालीसा दिन में चार बार पढ़ने वाले लोग, हम पे आरोप लगाते हो। हमने एक व्यक्ति विशेष को रोका था, हनुमान चालीसा का विरोध कभी शिवसेना नहीं कर सकती इस जीवन में।
मेरा आपसे नहीं है तो पढ़ते होंगे, लेकिन आखिरकार व्यक्ति व्यक्ति विशेष विरोध क्यों किया?
अगर कोई हमें चेतावनी देगा, कोई हमारे घर में आएगा, कोई हमें धमकी देगा और हम उसको, हम उसको अपनी प्रतिक्रिया भी ना दें, और आप हम पर कहते हो कि हनुमान चालीसा का विरोध।
हनुमान चालीसा पर नहीं पढ़ी आप बताइए ना, आखिरकार बंद क्यों किया?
विनोद बंसल जी, आप, आप एक समय हमारे साथ काम कर चुके हो, हमारे समकक्षी रह चुके हो, हम लोग एक दूसरे के साथ तीस वर्ष साथ में रहे, आप उसके बाद भी हमें पहचान नहीं पाए।
आप बताइए ना, हनुमान चालीसा पर प्रतिबंध लगाना सरकार को रोका जाएगा क्या? आप सरकार को पढ़ने भी लगते हैं। आनंद जी सर पढ़ते हैं तो आप हनुमान भक्त हो गए, आप, आप हिंदू हो गए।
आप केवल गंदी राजनीति का शिकार होते रहते हो, केवल भारतीय जनता पार्टी के बहकावे में आते हो और एक दूसरे पर आरोप लगाते हो।
आखिरकार दूसरों को हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, पढ़ते हैं, उन पर देशद्रोह का मुकदमा चलाते हैं, तो ये तो सीधा सीधा बात है कि आप, आप कहाँ जा रहे हैं आखिरकार?
आपको, आपको अपना बयान वापस लेना चाहिए।
अच्छा, एक एक करके बात करते हैं सर, एक एक करके बात करते हैं।
आपको, आपको, आपको अपना बयान वापस लेना चाहिए।
विनोद बंसल जी और आनंद दुबे जी एक एक करके बात करते हैं, क्योंकि ऐसे किसी की बात नहीं आ पाएगी।
मैं, मैं बोल रहा हूँ प्राची जी, प्राची जी मैं बोल रहा था, इन्होंने मेरे बीच में बोला, जब इनकी बारी आएगी, एक मिनट, एक मिनट, जब इनकी बारी आएगी तब ये बोले।
एक सेकंड आनंद दुबे जी, आनंद दुबे जी, आनंद दुबे जी, आनंद दुबे जी, आप जिस अनुभव, एक सेकंड आनंद दुबे जी, एक सेकंड रुक जाइए, आनंद दुबे जी एक सेकंड रुक जाइए, मैं आपसे सवाल कर रही हूँ, विनोद बंसल जी को मैं रोक चुकी हूँ सर। आपका ये जो गुस्सा है, आपकी ये जो नाराजगी है, या आपके नेताओं की ये जो निंदा है या ये जो विरोध है, ये खुलकर सामने नहीं आ रहा, ये मेरा सवाल था। आपने कहा कि तीस साल के हमारे अनुभव, एक मिनट सर, तीस साल का हमारा अनुभव, उसके बाद भी विनोद बंसल जी आपको नहीं पहचान पा रहे।
प्राची जी,
सर, ये तीस साल के अनुभव में ये तो आपका चेहरा नहीं था कि sanatan dharma की कोई इतनी बड़ी बेइज्जती करके जाए, उस पर इतनी बड़ी टिप्पणी करे और आप लोग खामोश रहे, इंतजार करें कि मीडिया आएगी तब आप प्रतिक्रिया देंगे।
तीस मिनट की डिबेट हो गई प्राची जी, तीस मिनट के करीब करीब समय हो गया।
विश्व हिंदू परिषद का स्टेटमेंट है ना,
कौन सी ऐसी प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया दूं कि आप, आप आश्वस्त हो जाएं, आप कहें कि नहीं भाई मजा आ गया, शिवसेना ने जो प्रतिक्रिया देनी चाहिए थी वही थी।
आश्वस्त करने से काम चल जाएगा।
अरे दस बार कह रहा हूं कि हम इस घटना का, इस बयान का विरोध करते हैं, यह निंदनीय बयान है, राजनीतिक सामाजिक नेताओं को ऐसे बयानों से बचना चाहिए। दस बार कह रहा हूं, आगे भी सौ बार कहूंगा।
सुनिए सर, आन, आनंद जी, आनंद जी, मैंने आपको, मैंने यहाँ आपको इसलिए नहीं बुलाया कि आप आकर यहाँ पर निंदा करेंगे और मैं कहूंगी वाह वाह बहुत मजा आ गया, आनंद दुबे जी ने ऐसी निंदा कर दी।
और एक बार और कह रहा हूं कि हम कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत एक
मैं आपसे ये पूछ रही हूं कि आपका जो एजेंडा था, आपका जो स्वरूप था, याद है मुझे वो वक्त भी जब हिंदू, हिंदुत्व पर हमला होता था या हिंदुओं के खिलाफ बयान आते थे तो शिवसैनिक सड़कों पर होते थे सर। अब, अब कहां गया आपका वो गुस्सा?
उस समय बाला साहब जी
मैं ये कह रही हूं कि इतना क्यों बदल गए आपके, मेरे पूछने पर आपकी प्रतिक्रिया है, आप स्वतः संज्ञान नहीं ले रहे इस वीडियो का।
कांग्रेस ले ही नहीं सकते ये।
बोलिए आनंद जी,
अच्छा अब बोलूं, अब एक मिनट बोलूं।
बोलिए बोलिए।
Udhayanidhi Stalin का बयान दुर्भाग्यपूर्ण है, निंदनीय है, जितनी इसकी निंदा की जाए उतनी कम है।
अरे जब माइक मुंह में लगा रहे हैं आनंद जी तब बोलकर क्या करेंगे आप, क्या करेंगे?
हम अपनी आपत्ति जता रहे हैं, हम नहीं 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 हम अपनी आपत्ति जता रहे हैं। हम हम चाहते हैं कि आप, यार आप कौन है?
अरे आपके नेता क्यों नहीं बोल सकते? उद्धव जी क्यों नहीं बोल सकते?
नहीं नहीं, आप हिंदुओं का ठेका लेने वाले कौन है? आपने तो हिंदुत्व कब का छोड़ दिया। हिंदू धर्म में सिखाया जाता है कि अपने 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 भाई को भरत समान समझो, श्री राम भगवान समझो, और आप बात करते हैं हिंदू धर्म की, आप बात करते हैं सनातन की, पीठ में छुरा भोके, एक दूसरे का घर तोड़े, एक दूसरी पार्टियों को तोड़ दे, चोरी करे, पार्टियों को जोड़ तोड़ से सरकार बनाए, जनमानस पे
अरे हम किसी का ठेका नहीं ले रहे, हम देश के नागरिक हैं, नागरिक के नाते कहते हैं आप गालियां बकते जाएं और हम कुछ बोले भी ना। अरे आप देश, आप गालियां देते जाए और हम बोले भी ना, आप ये कर लें देश में, और आपसे आनंद जी आपसे एक्सपेक्टेड है। अरे आप देखिए
आनंद जी आप कहां से कहां
लाठियां चलाए, जनता पे
बोलिए कुछ भी, मैं प्राची जी
पहुंच गए?
गोलियां चलाए,
जवाब
मैंने मैंने आपसे
मणिपुर
देता हूं आनंद जी की इस
सवाल आज
में हिंसा फैलवाए।
बात का।
के मुद्दे पर पूछा था।
आप हमें बताएंगे?
आपके वो नेता जो अभी भी ये विश्वास दिलाने की कोशिश करते हैं कि आपका अभी भी प्रमुख एजेंडा हिंदुत्व है, उन्होंने क्यों इस वीडियो का स्वतः संज्ञान नहीं लिया?
आप हमें सनातन का ज्ञान देंगे? आप कौन हैं? कल भी था, कल भी था, आज भी है, कल भी रहेगा।
आपने क्यों इंतजार किया टीवी चैनल्स का या मीडिया का कि वो आपसे प्रश्न करेंगे, आप तभी निंदा करेंगे? क्या आपकी कोई और जिम्मेदारी पहले से जिम्मेदारी नहीं बनती थी? ये मेरा प्रश्न था। आपने कई आरोप लगाए। मैं धर्मेंद्र, माफ कीजिएगा, सिद्धार्थ जी से इस बात का जवाब ले लूं। सिद्धार्थ यादव जी, जितनी भी उंगलियां आप विपक्ष पर उठा रहे हैं उतनी ही उंगलियां आप पर भी उठ रही हैं, चाहे धर्मेंद्र जी की बात कर लीजिए, चाहे आनंद जी की बात कर लीजिए, दोनों कह रहे हैं आपका बोया हुआ बीज है, उससे फल भी ऐसे ही आएंगे जैसा आपने बीज बोया था।
अरे प्राची जी मेरे को तो एक बात समझ में नहीं आती, ये बीज हमारा बोया वो कहाँ है? हम तो जब थे भी नहीं तब से ये यही काम करते आए, इनके तो दादा परदादा सब लोग ऐसे ही थे जो गालियां देते आए। ये एक प्रकार का मैकॉले मार्क्सिस्ट वायरस है जो इनके दिमागों में घुसा हुआ है। वो डिवाइसिव वायरस है, वो देश को बांटने वाला वायरस है। कभी आर्यन द्रविडियन करके देश को बांटेंगे, कभी नॉर्थ ईस्ट को अलग बांटेंगे, नॉर्थ साउथ करके बांटेंगे, कभी कश्मीर को तोड़ देंगे, कभी चिकन नेक को तोड़ देंगे। ये देश में ये भारत जोड़ो तो नाम है इनका, बस भारत तोड़ो की यात्रा निकालते हैं। और आनंद जी यहां पर बैठकर आपने प्राची जी उनसे मुंह में उनके माइक लगा दिया दस बार, तब जाकर के वो बोल रहे हैं कि हाँ मैं निंदा करता हूं।
पार्टियां तोड़ने वाले,
अरे उद्धव जी क्यों नहीं बोलते? उद्धव जी के बेटे क्यों नहीं बोलते?
एक मिनट, इस डिबेट में मैं बैठा हूं ना, इस डिबेट में मैं बैठा हूं, मैं बोलूंगा।
आपकी पूरी पार्टी क्यों नहीं बोलती? क्यों नहीं आपने डीएमके को फोन किया? क्यों नहीं बड़े स्टालिन को फोन किया? आप किस प्रकार की बात करते हैं? और इसका इतिहास भी देश को पता होना चाहिए। ये आज पहली बार आप लोगों ने ऐसा नहीं करा। ये जो आपका मैकॉले मार्क्सिस्ट ये जो वायरस है ना, ये बहुत पुराना है। जब आपके गृह मंत्री शिंदे जी बोलते थे कि ये भगवा आतंकवाद है इस देश में, तब क्या था? जब मनमोहन सिंह जी बोलते थे कि देश में पहले जो रिसोर्सेज का हक है वो माइनॉरिटीज का था, तब क्या था? हम कहते हैं देश के गरीबों का और पिछड़ों का हक है पहले, इसलिए हम देश में बारह करोड़ लोगों को गरीबी की रेखा से ऊपर लेकर आए, इसलिए हम देश में विकास की बात करते हैं।
ठीक है, चलिए आनंद जी इस पर जवाब देना चाह रहे हैं। आनंद जी छोटा सा ही जवाब रखिएगा क्योंकि विनीत
ये हमारा बोया हुआ बीज नहीं है, ये
पार्टियों
जिंदल भी
आपके के दिमाग
को
हैं और धर्मेंद्र यादव जी हैं।
का बीज है जो देश को बांटने का काम
बोलिए बोलिए
पा,
करता है।
बोलिए आनंद जी बोलिए।
पार्टियों को पार्टियों को तोड़ने वाले, लूट खसूट करके सरकार बनाने वाले, एक दूसरे के बीच में एक अपनापन को बर्बाद करने वाले, आप हमको ज्ञान बांट रहे हैं, आप हिंदुत्व पे बोल रहे हैं, यादव जी आप बोल रहे हैं, नहीं नहीं आप आप हमको ज्ञान देंगे हिंदुत्व का, आपने कब का हिंदुत्व छोड़ दिया?
अब आप उधर चले जाइए, बोलिएगा मत। आज आपको टीवी पे बैठ के जस्टिफाई करना पड़ रहा है हनुमान चालीसा। आनंद जी देखिए क्या दिन आ गए आपके।
आप जब पीडीपी के साथ जाते हैं तो आपका हिंदुत्व सनातनी हो जाता है, हम जब पीडीपी के साथ बात करते हैं तो हमने हिंदुत्व छोड़ दिया है।
अरे आपको आज टीवी पे बैठकर जस्टिफाई करना पड़ रहा है, आपको टीवी पे बैठकर जस्टिफाई करना पड़ रहा है हनुमान चालीसा के लिए।
कितना दुर्भाग्यपूर्ण है, आप लाइसेंस बांटने वाले नहीं है।
छोड़िए आनंद जी, नागरिक के नाते बोल रहा हूं आपको, आप अपने गरेबान में झांक कर देखिए तो क्या दिन आ गए, क्या से क्या हो गए।
ये दुर्भाग्य है इस देश का कि आप हिंदुत्व पे बात करते हैं, आप सनातन पे बात करते हैं। अरे बाप रे, ऐसी दयनीय स्थिति आपने कर दी अपने पार्टी की भी और अपने लोगों की भी।
अरे सीना ठोक के करते हैं, सीना ठोक के करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि देश में सनातन देश की
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल आपको अधिकार नहीं है, आपको
अच्छा
प्रगति की बात करता है।
बिल्कुल
चलिए ठीक,
हम वसुधैव
अधिकार नहीं है, बिल्कुल
चलिए ठीक सर, राजनीति से
कुटुंबकम की बात करते हैं, पूरे
अधिकार नहीं है।
अलग
विश्व को सनातन का
आपने मौलिक अधिकार
उठकर, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप
परिचय देते हैं, कोई शर्मा के नहीं
खो दिया है
की बातों से अलग
करते।
और आप कहने लायक बिल्कुल।
हटकर मैं जरा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।